विधानसभा गौरवशाली परंपराओं के लिए जानी जाती है और जब बात छत्तीसगढ़ की हो तो जाहिर सी बात है अपेक्षाएँ भी हैं। विधानसभा अध्यक्ष हैं चरणदास महंत और ये जो सत्र चल रहा है इसमें दो अनूठी चीज़ें हुई हैं। पहला तो ये कि जब राजभाषा दिवस का दिन आया तो विधानसभा अध्यक्ष ने व्यवस्था दी कि प्रश्न और उत्तर दोनों छत्तीसगढ़ी में करिए और इसके अलावा जो एक जिसको आप संसदीय परंपरा कह सकते हैं उसमें शायद वो दिन कभी भूलने वाला ना हो, जबकि एक विधेयक आया। ये विधेयक था नगरीय निकाय को लेकर जो संशोधन राज्य सरकार ने किया है, जिसमें अप्रत्यक्ष प्रणाली से चुनाव होना है, इसको लेकर संशोधन विधेयक था ये। और इसमें ध्वनि मत से, जो कि परंपरा है विधानसभा की, ध्वनि मत से इस बात का निर्णय होता है कि पक्ष में कितने मत हैं, विपक्ष में कितने। और ये पहली बार था कि विपक्ष जिसकी संख्या कम है, जाहिर है जिसकी आवाज़ कम है, उसकी न को महत्व दिया विधानसभा अध्यक्ष ने और कहा कि आइए अपनी बात रखिए। महंत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका NPG पे।
धन्यवाद आपका।
जो विधानसभा में ये जो दो चीज़ें हुई हैं, क्या पहले उस भाषा की बात कर लेते हैं जिसको हम आप जीते हैं छत्तीसगढ़ी, ये प्रयोग अनूठा सा था, कैसे, मतलब क्या आया दिमाग में?
देखिए, जब यहाँ राजभाषा छत्तीसगढ़ को स्वीकृत किया था लोगों ने, तब 2007 बहुत साल गुजर गए थे। इस बीच किसी ने याद नहीं किया। ये तो मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ कि जिस दिन राजभाषा का दिवस था, उस दिन विधानसभा में मुझको अवसर मिला। तो मैंने अचानक सोचा कि क्यों ना आज छत्तीसगढ़ राजभाषा को यहाँ मूर्त रूप देने की कोशिश की जाए। और सही मायने में जब तक हम उसका उपयोग नहीं करेंगे, प्रचलन में नहीं लाएँगे, बातें नहीं करेंगे, और ख़ास करके ऐसे बड़े बड़े जहाँ हमारे केंद्र हैं, विधानसभा हो या मंत्रिमंडल हो, तब तक उसको कोई अपनाएगा नहीं। इसलिए मैंने सोचा कि आज क्यों ना मैं पहले से ही घोषित कर दूँ कि राजभाषा दिवस में सब छत्तीसगढ़ी बोलें, मंत्री भी बोलें, प्रश्नकर्ता भी बोलें। तो बहुत मज़ा भी आया, लोगों ने स्वीकार भी किया और सबने अच्छे मन से इसको लिया। और बाहर भी प्रतिक्रिया, जैसा कि आप खुद ही कह रहे हैं, एक अच्छी प्रतिक्रिया बनी कि हम लोग सचमुच से, सचमुच दिल से, मन से चाहते हैं कि यहाँ छत्तीसगढ़ भाषा को पूरा स्थान मिले।
एक जो बहुत दिलचस्प सी चीज़ हुई थी, एक सदस्य ने, नाम नहीं लूँगा, वरिष्ठ सदस्य, उन्होंने कहा कि हमारे रोज़ाना के बोलचाल में छत्तीसगढ़ी उतने तारतम्य में नहीं है। विधानसभा अध्यक्ष किसी वरिष्ठ गुरु की तरह मंचासीन थे, उन्होंने आसंदी से कहा कि बोल गा गोठियाना बन जाही। ये ये जो चीज़ें हैं, आप वैसे भी बहुत सरल, बहुत शांत रहते हैं, लेकिन वो जो छत्तीसगढ़ी भाव में थे आप, वो अलग ही हिसाब किताब था। तो ये जो हमारे सदस्य हैं विधानसभा के, वो इसको और सरलता से ग्राह्य कर लें, इसके लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, मैंने एक और आपको वाकया सुनाता हूँ। जैसे चंद्राकर जी थे, हमेशा आक्रोश में बोलते हैं। जब मैंने कहा कि छत्तीसगढ़ी में बोलो तो उनकी आक्रामकता खत्म हो गई, छत्तीसगढ़ी में आ गया। तो एक साथी ने मुझे पूछा था आपकी तरह कि ऐसी कौन सी बात है कि वो छत्तीसगढ़ी में बात नहीं कर पाए। छत्तीसगढ़ी में आक्रोश का कोई स्थान नहीं है।
छत्तीसगढ़ी भाषा में ममत्व है, अपनत्व है, भाईचारा है और बहुत प्रेम की भाषा है। इसमें अगर आप आक्रोश लाएँगे तो आएगा ही नहीं, चाहे आप कुछ भी कर लो। तो यहाँ आक्रोश का कोई स्थान नहीं है। बड़े शांति मय भाषा है ये और प्रेम की भाषा है। तो मैं चाहता था कि आज कम से कम कल के दिन किसी तरह का कोई लोगों में दुराभाव या आक्रोश या कहीं अलग अलग बात करने वाली बात ना देखिए, सब लोग एक रंग में रंगें, ये मेरा प्रयास था।
जी। गांधी को लेकर दो दिन का विशेष सेमिनार कर दिया आपने विधानसभा में। राजभाषा के ठीक पहले ये एक और प्रयोग था। गांधी को लेकर बातें हमेशा होती रही हैं, लेकिन ये भी उतना ही निर्मम सत्य है कि गांधी की नीतियाँ, गांधी के सिद्धांत, गांधी के आदर्श को लेकर नई पीढ़ी अनजान है। इससे कुछ फ़ायदा हुआ आपको लगता है कि कुछ बेहतर कर पाए?
देखिए, गांधी जी को बहुत लोग भूलते जा रहे हैं, हम लोगों में से भी लोग भूलते जा रहे हैं। और हाँ, आपने कई ऐसे उदाहरण देखे होंगे कि लोगों को गांधी जयंती की पुण्यतिथि, इस तरह की कई बातें कंफ्यूज करती थी लोगों को। तो उस दिन गांधी जी को बड़े प्रेम भाव से उनको पढ़ा लोगों ने, समझने की कोशिश की और जो विचार यहाँ आए दो दिनों में, दो दिनों में जो विचार आए हैं वो बहुत महत्वपूर्ण थे। लोगों ने गांधी को जाना, गांधी को देखा, गांधी को समझा और गांधी की ने जो प्रयास किए थे अपने देश के स्वतंत्रता के लिए और बाहर जाके देश में उसको हमने बताने का प्रयास किया कि 21 वर्षों तक जो आदमी दक्षिण अफ्रीका में जाके लड़ रहा है, हम लोग 21 घंटे किसी दूसरे के लिए नहीं लड़ते। तो इस तरह की बातों का निश्चित रूप से उनके मन में प्रभाव पड़ा होगा और सोचे हैं कुछ लोग कि गांधी जी को अपने हृदय में उतारना चाहिए और गांधी जी के जो रास्ते हैं उसको फॉलो करना चाहिए।
आपने एक इसी सत्र में जो सबसे अनूठा हुआ जिसका ज़िक्र मैंने शुरुआत में ही दर्शकों से किया था, आपने ध्वनि मत से बहुत कमज़ोर सी ना को कहा कि ले गुठिया, ये कैसे ख्याल आया?
<laughs> देखिए, वहाँ मैं जैसा कि मैंने कहा कि छत्तीसगढ़ी जहाँ चल रही वहाँ विरोध सब नहीं आते, तो इसलिए मैंने बड़े भाव से कहा उनको कि यदि आप विचार करना चाहते हैं विरोध में तो आ जाओ, बात करो, हम तो सुनने के तैयार। तो बड़े सहज ढंग से मैंने कहा था कि यहाँ आप विरोध भी कर सकते हैं, हम सुनेंगे आराम से, कोई उसमें गलत बात नहीं है, आप कर सकते हैं विरोध। वो भी एक परंपरा से हटकर थी और उनने स्वीकार किया, आए, मगर बीच में जो आक्रोश की भाषा थी उनकी, मतलब थोड़ा बहुत तो जिस ढंग से विरोध पक्ष को करना चाहिए उनने कोशिश की, फिर भी उसे टाल के मैंने एक समझाइश दी कि आज अवसर है कि हम लोगों को बड़े प्यार से रहना चाहिए।
हम्म।
संविधान।
ये आपको लेकर एक बात हमेशा से रही है कि लोग आपको सियासत में स्कूल मानते हैं कि इसके पास रहो, ये थाह लगने नहीं देता है कि ये क्या बोलेगा, इसके इसके साथ अगर आप हैं तो ये किस नज़रिए से देखेंगे, क्या करेंगे।
जी।
तो ये जो पूरा विषय है, इसको किस रूप में आप, मतलब ये जो आप बता रहे हैं छत्तीसगढ़िया जो कल्चर है, क्या महंत को महंत बनाने में उस छत्तीसगढ़िया कल्चर का योगदान है? तो तो मीठापन ठीक है, राजनीति की जटिलताओं पे इतना पकड़ कैसे?
देखिए, मैं 1980 में विधायक बना। 1980 मतलब उनतालीस साल हो गए। और मैं सतहत्तर में जब मेरे पिताजी बीमार थे, ऑफिस हॉस्पिटल में थे, तब चुनाव का पूरा देख रेख मैं कर रहा था और उनके साथ रहा मैं। तो विरासत जो मिली मुझसे, मेरे पिताजी से मिली, वो पक्के कबीरपंथी थे, पक्के सतनामी थे, पक्के आदिवासी थे, कह लीजिए। तो जो छत्तीसगढ़ियापन हमने देखा उनको, उनके ज़माने में रोज़ उनके मित्र दस बीस यहाँ बैठते थे, शाम को बैठते थे, भजिया खाते थे, मुर्रा खाते थे और एक चर्चा करते थे विभिन्न बातों पर। तो उस तरह से धीरे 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 मैंने उनको भी सीखने की कोशिश की और इसे मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ कि जिस दिन से मैं मंत्री बना, ये विधायक बना, उस दिन से लोग मेरी तुलना पिताजी से करने लगे। तो तोर बापू रहतीस तो ऐसे करतीस, तोर बाबू रहे तो ऐसे करे, तोर बाबू रहे तो दस दिन के खाना बनाए। तो वो मैं उनके जो गुण हैं उनको अपने में समाहित करते गया और धीरे धीरे महंत बन गया।
महंत तो निश्चित तौर पे हैं। महंत को लेकर आपको पता होगा, मठ यानी जो विज्ञान का, ज्ञान का केंद्र हुआ करता था, उसके स्वामी महंत आपके नाम के साथ भी जुड़ा हुआ है। जो विधानसभा अध्यक्ष का पद है, उसमें संविधान को लेकर भी कई बातें होती हैं, समाहित होती हैं। कई बार हम देखते हैं जब आपकी, आप कार्रवाइयों को दिशा निर्देश देते हैं, आप थोड़ा डांटते हैं, समझाते हैं। क्या संविधान को लेकर भी एक विशेष सबक की ज़रूरत लगती है आपको?
देखिए, ऐसा अवसर मिला था कि पिछले 26 नवंबर को संविधान दिवस भी हमने इसी विधानसभा मनाया। केंद्र से कहीं से निर्देश नहीं है, किसी भी प्रदेश के विधानसभा में कोई बैठक नहीं हुई, मगर हमने उसे स्वीकार किया कि आज संविधान दिवस है तो आधा दिन हम संविधान पर चर्चा करेंगे। और वो भी बड़ी खुशी की बात है कि कम से कम इस बहाने पंद्रह पच्चीस विधायकगण संविधान को पढ़े हैं, देखे हैं, समझे हैं कि धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष या सेकुलरिज्म के बीच क्या अंतर है। तो जो छोटी छोटी बारीकियां हैं जो हमारे जनजीवन को नहीं मगर विधानसभाओं को प्रभावित करती हैं, जो विधान बने उनको प्रभावित करते हैं, उन चीज़ों को हमने उजागर करने की कोशिश की कि समझो, देखो, पढ़ो और समझो कि हम कहाँ हैं और कहाँ से आए हैं।
आखिरी सवाल है और उसी छत्तीसगढ़िया अंदाज में पूछ लेता हूँ कि तोर बाबू बहुत सयान रहीस, राजनीति के बहुत प्रकांड विद्वान रहीस, ओकर विरासत ला चलात हस, विधानसभा अध्यक्ष हस, सत्ता संगठन के पर्याप्त अनुभव है। अगर एक निर्मम मूल्यांकन जो कि करना है तो कामे है, बोला मैं बोलूँ कि कर दे, तो नंबर कितना देबे के के ये नहीं पूछा तो केला देना है, तैं बता दे।
<laughs> बहुत कठिन प्रश्न है, एक जवाब देना ठीक नहीं है। मैं तो यही कहूँगा कि यहाँ बिल्कुल निर्विकार निर्विकार भाव से जीना चाहिए अपने जीवन को। और राजा अक्सर कबीर साहब की ये पंक्ति को अक्सर याद रखे हुए हैं कि जाको कुछ नहीं चाहिए वो साहनपति साह। कबीर साहब की एक लाइन है कि बिना किसी की चाहत के, बिना किसी उसके काम करते रहो, शहंशाह की तरह, कोई दिक्कत नहीं है इसमें।
नदीम शाद बहुत मशहूर शायर हैं, युवा शायर हैं। उनकी एक लंबी सी नज़्म की दो पंक्तियां हैं जिसमें वो कहते हैं कि बहुत मुश्किलें हैं, बहुत मुश्किलें हैं, मगर ये उसका साथ है कि लगता है कि हर राह आसान है। चरणदास महंत के साथ जो उनके समर्थक हैं वो अक्सर उनकी जो भावभंगिमा है, जो रिश्ते हैं, वो इन पंक्तियों को चरितार्थ करते हैं। चरणदास महंत विधानसभा अध्यक्ष ने हमें समय दिया, हम इसके लिए इनके आभारी हैं। और महंत बने रहेंगे, इसमें कोई इनकार नहीं है। और महंत के और क्या-क्या मठ में और क्या-क्या नए जादू होते हैं सकारात्मक, वो भी आने वाले समय में हम देखेंगे। याज्ञवल्क्य, NPG, रायपुर।